नमस्कार दोस्तों, आरोग्य modern homeopathy में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज SuperSpecialty ModernHomoeopathy दवाइयों की सक्सेस स्टोरीज में हम सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस से ग्रसित एक पेशेंट नीता जेठवा जी के बारे में बात करने जा रहे हैं, जो काफ़ी लंबे समय से इस बीमारी से परेशान थी और कई जगह एलोपैथिक, आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक और घरेलू नुस्खे अपनाने के बाद भी आराम न मिलने पर उन्होंने Dr. Arpit Chopra Jain से संपर्क किया और उनकी SuperSpecialty ModernHomoeopathy दवाइयों को अपनाया और आज वे पूरी तरह से स्वस्थ हैं। आइए मिलते हैं नीता जेठवा जी से और जानते हैं उनसे modern homeopathy दवाइयों की सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस पर जीत की एक सक्सेस स्टोरी।
नमस्कार, मेरा नाम नीता जेठवा है, 28 द्वारकापुरी में रहती हूँ। मुझे लास्ट 10 इयर्स से मीन्स 2010 से सर्वाइकल की तकलीफ थी, ये राइट हैंड मीन्स फिर लेफ्ट हैंड में भी धीरे धीरे दर्द करके लेफ्ट हैंड में भी जाने लगे। और ये मेरे हाथ रात को जैसे सोती थी करवट लेके, जिस करवट सोऊं उस करवट सुन पड़ जाते थे हाथ। और पहले एक ही नस दुखती थी, फिर धीरे धीरे यहाँ पीछे सिर में भी दुखने लग गया, दर्द बहुत काफ़ी बढ़ गया। फिर ऐसे करते करते यहाँ नीचे कमर तक आने लग गया, मीन्स आधी पूरी पीठ में मेरे दर्द होने लग गए थे। और मैं 1 किलो सब्जी की थैली तक उठा नहीं सकती थी, इतना दर्द कि मैं 10-15 मिनट अगर मैंने गाड़ी भी चला रही टू व्हीलर जैसे दो इस हाथ से, तो भी मेरे घर जाते जाते मेरे हाथ में थोड़ी सूजन भी आ जाती थी, यहाँ से लेके यहाँ तक। और आटा कट टाइट गूंथ लिया तो भी मेरे को तकलीफ होती थी, ज़्यादा तकलीफ थी। मैंने आयुर्वेदिक इलाज भी करवाया, होम्योपैथिक भी इलाज करवाए, मालिश करवाई, उसके बाद मैंने सिकाई भी करवाई, फिर वो कपिंग थेरेपी बोलते हैं वो भी मैंने 2 बार करवाई मेरी 10 साल के वर्ष के अंदर। और मैंने करीबन 50,000 से 1 लाख रुपए तक की दवाइयाँ सतत कंटिन्यू चालू कर ली। जैसे 4-6 महीने दवाई खाई जब तक ठीक, उसके बाद दर्द वापस हो जाता था। जैसे ही दवाई बंद हुई, 1 महीना हुआ या 15 दिन हुए, उसके बाद वापस दर्द होता था। ये एक पेन में दर्द होता था। उसके बाद मैंने डॉक्टर खटपाल को दिखाया था, जो चोइथराम हॉस्पिटल में है और ये न्यूरोसर्जिकल है डॉक्टर। उनने मुझे 2020 में उनने मुझे एमआरआई करवाने को बोला कि आप ये स्पॉन्डाइलिस जो 7 वर्टिकल है आप उनकी एमआरआई करवाओ। फिर मैंने 5,500 की एमआरआई करवाई। उसके बाद उनकी दवाइयाँ भी खाई मैंने 2-2.5 महीने। पर दवाइयों में क्या रहता है, जब तक दवाई का असर रहता है जब तक दर्द नहीं होता। जैसे ही मैंने उनकी दवाई बंद करी खटपाल सर की, उसके बाद तुरंत मेरा दर्द चालू गया। अभी ये मॉडर्न होम्योपैथिक का मुझे मेरे पास में एक रहते हैं चंदा डांगी करके, उनसे पता चला। उसके बाद मैंने नेट पे भी सर्च करा था कि भाई वो भाभी जी दवाई लाए तो मैं एक बार नेट पे भी देख लूँ। फिर मैंने नेट पे देखा, फिर इनका यूट्यूब चैनल है उसमें भी मैंने काफ़ी देखे एपिसोड यूट्यूब में सब्सक्राइब करके, तो फिर मेरे को थोड़ा विश्वास हुआ कि चलो इतने डॉक्टर बदले, एक बार ये अर्पित चोपड़ा जो मॉडर्न होम्योपैथिक दवाई देते हैं जैन सर, मैंने बोला अर्पित जैन सर से मिल के आऊँ। फिर मैं सर से मिलने गई और अभी एक महीने की दवाई के बावजूद मेरा हाथ पूरा ठीक है, एक महीने में आराम आ गया है। उसके बाद अभी जो मैं दूसरी बार दवाई लेने आई तो मेरे को एलर्जी की तकलीफ थी, वो भी दस एक साल से, पर वो सर को बताई नहीं थी मैंने पहले जब फर्स्ट बार दवाई ली। तो अभी मैंने एलर्जी की भी सर को बताई कि मेरे को दस साल से छींके आना, नाक से पानी जाना, धुआं, अगरबत्ती, कोई डीओ लगा ले तो भी मेरे को इतनी छींके आती है भयंकर, सत्रह अठारह छींके एक साथ आती है। तो अभी सर ने मेरे को उसकी भी दवाई दी है, बोले आपकी वो भी एलर्जी की तकलीफ भी ठीक हो जाएगी पूरी तरह से। दो हज़ार दस से तो लेती रहती हूँ, हर डॉक्टर बदलती रहती हूँ। जैसे दो महीने में हुआ मेरा ठीक, दवाई खाई ठीक है ठीक है, अब नहीं ठीक हुआ मैंने दूसरा डॉक्टर चेंज करा, ऐसे कर करके मैंने तीन चार डॉक्टर तो मैंने चेंज करे। और एक बार सलंग मैंने आयुर्वेदिक इलाज करवाया छः महीने से फर्क पड़ जाता है, पर फिर छः आठ महीने का गैप हो या साल भर का गैप हो, और मैंने टू व्हीलर चला ली तो फिर वापस दर्द उड़ जाता था। तीन मेरे वर्टिकल है, सी थ्री, सी फोर या सी फाइव, यहाँ पे जो रहते हैं ये कंधे पे, उसमें वो डॉक्टर बोलते थे एम आर आई करते कि आपके ये नसें दबी हुई है। पहली बार मैं आई तो मैंने बोला सर पहले तो मैं बाद में दवाई लूँगी, कि आप पहले गारंटी लो, क्योंकि मैं तो थक चुकी हूँ दवाइयाँ खा के और ले लेके, काफ़ी दवाइयों के साइड इफेक्ट भी होते हैं। तो सर ने बोला आप दवाई लो, मैं गारंटी ले रहा हूँ कि आपका हाथ ठीक हो जाएगा और आपको आगे दवाई खाने की ज़रूरत नहीं है। फिर मैंने एक महीने का ट्रीटमेंट अभी चालू करा और ठीक है मेरा हाथ बिल्कुल पूरी तरह से। पंद्रह दिन बाद लगा सुनपन ये सब तो लास्ट टेन डेज से हुआ। एक महीने की दवाई खाई, बीस दिन बाद हुआ मैं। अभी तो कुछ दर्द नहीं है मेरे को, मात्र एक महीने के मीन्स बीस दिन के अंदर मुझे इस दवाई से, मॉडर्न होम्योपैथिक दवाई से इतना फर्क हुआ कि जो मैं दस साल से परेशान थी और मेरे ये पूरी पीठ पे दर्द होता था, तो वो मीन्स दूसरे जो नीचे का वर्टिकल है उसमें भी दर्द होता, उसमें भी बहुत काफ़ी राहत हुई और बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। मेडिकल की दवाइयों से ऐसे साइड इफेक्ट होते हैं, इस दवाई से कुछ ऐसा साइड इफेक्ट जैसा लगा नहीं। कुछ खाने पीने की परहेज भी नहीं बोली सर ने, बोले आप सब खाओ। वैसे मैंने चार पाँच साल से तो इमली, नींबू, खट्टी चीज़ें सब छोड़ रखी थी, क्योंकि जब खटाई खाती थी तो ऐसा लगता है ज़्यादा दुख रहा है या सूजन आ जाती थी, तो वो सब मैंने खटाई छोड़ रखी थी। डॉक्टर साहब ने बोला आप सब खाओ, अब आप इमली नहीं खाते थे तो इमली भी खाना चालू कर दो एक बार, फिर देखेंगे। तो मैं भी इतने साल से इतने डॉक्टरों के ट्रीटमेंट करे तो मैं भी कोई कम नहीं थी। मैंने जानबूझकर चार बार इमली खाई एक महीने में, वैसे चार साल से नहीं खाई थी, पर जानबूझकर मैंने चार बार इमली खाई। जैसे हम पानी पता से या भेलपूरी बनाते इमली की चटनी मैं नहीं खाती थी, पर अब खाई मैंने, पर कुछ दिक्कत नहीं हुई मेरे को उससे। अभी मैं गाड़ी चलाना छोड़ दी थी, वैसे तीन लोग बिठा के भी पहले गाड़ी चलाती थी तो मेरे हाथ ऐसे दुख जाते थे कि जिसकी कोई हद नहीं। अब मैं तीन लोग बिठा के भी गाड़ी चला लेती हूँ, और जैसे थोड़ी मैंने वो भी करी कि पहले मैं गमलों वमलों का भी घर में काम करती थी, जैसे गमले उठा लिए, मट्टी भर ली, खाद बना, तो वो कल परसों में ढेर सारी मट्टी भी ऐसे हैंड बैग में तोक के उठा के भी ले आई राइट हैंड से। पहले राइट हैंड से उठ नहीं पाता था। उठना तो क्या, मेरे से ये पेन से मैं सौ वर्ड भी अगर कोई लिखने का दे तो वो सौ वर्ड भी मैं नहीं लिख सकती थी, क्योंकि मेरी ये उंगलियां इतना दर्द करने लगती थी कि मेरे को बहुत वो मुश्किल होता था लिखना। ऐसा लगता था कि पेन ही फेंक दूं। अभी तो मेरे को एक महीने की दवाई से पूरा ठीक है, जैसे ये सब प्रॉब्लम तो हो गई ठीक, पर आगे प्रॉब्लम नहीं हुई। पैसे में तो रीजनेबल लगा मेरे को, क्योंकि मैंने जो मेडिकल के हर डॉक्टर के पास जाती हूँ तो वो पहले तो जांचें करवाते हैं इतनी सारी, पाँच छः हज़ार की तो पहले जांचें ही करवा देते, उसके बाद सब रिपोर्ट आती है, उसके बाद दिखाए। सर ने तो कोई जांच नहीं करवाई, मेरे जो पुराने रिपोर्ट थे वही दिखाए। बोले आप जो तकलीफ है मेन दिखा दो, जांच एक भी नहीं करनी है, बिना जांच करे, बिना कोई एक्सरे या रिपोर्ट करवा के दवाई दी मेरे को। तो वो जांचों के सारे पैसे बच गए, मीन्स रीजनेबल रेट में कि नॉर्मल इंसान भी थोड़ा कर सकता है। मैं तो आपको डॉक्टर साहब को इतना धन्यवाद दूंगी कि जिसकी कोई हद नहीं। मेरे पैसे बच गए, उसके बाद मेरे दवाखाने दवाखाने कितने दवाखाने जाने का समय बच गया, और वहाँ इतनी डॉक्टरों के यहाँ भी इतनी भीड़ रहती है कि अपना नंबर आने में सुबह से शाम हो जाती है, तो वो टाइम भी मेरा बचा है कि अभी चार चार घंटे वेट करो। और मैं इससे मुक्ति पाई इसमें cervical spondylosis मुक्त मीन्स जैसे नया जीवन किसी को दिया हो। मैं इतनी ऐसा लगता था कि धीरे धीरे मेरी पूरी ये जो सर्वाइकल स्पोन की रीढ़ की हड्डी है, कहीं ऐसा नहीं कि पूरी हड्डी में दर्द ये होना लग जाए, मेरे को बहुत डर लगता था, मीन्स टेंशन में रहती थी। सर का तो मैं धन्यवाद करती हूँ बहुत बहुत, और खूब खूब सर प्रगति करे और क्या, और सबका भला करे और सबको कम से कम रेट में सर दवाई दी। जाके नॉर्मल जो लोग हैं, जो बेचारे बहुत मीन्स जिसके पास इतने कैपेबल पैसे नहीं रहते, वो लोग आके भी सर को दुआएं दे, धन्यवाद दे और उनका रोग मुक्ति करे। जिनको ज़्यादा तकलीफ है, मुझसे भी ज़्यादा, उन लोगों का भी दुख दूर करे सर। और सर का स्वभाव भी इतना अच्छा है, तो मैं तो यही कि बड़े बड़े डॉक्टर हज़ार रुपए से कम की फीस रहती नहीं है, जाने के बाद एक दो मिनट मिलेंगे, अपनी पूरी न बात सुनेंगे न वो कुछ बताएंगे, बस जरा सा अपने से बातचीत है। बाकी सर का नेचर इतना अच्छा है, अपन जितना भी बोलते हैं, और मेरी तो खुद की बहुत बोलने की आदत है, मैं एक गुजराती हूँ और गुजराती लेडीज है मालूम ज़्यादा बोलती है, तो मेरी इतनी बोलने की आदत है कि सर मेरी बकबक भी सारी सुन लेते हैं, ऐसे मना नहीं करते, इतनी जल्दी भी नहीं करते कि आपकी बकबक बंद करो और आप बाहर जाओ। मैं इतनी पूरी डिटेल में उनसे बात करती हूँ, मीन्स।
पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा हो जाए तो सर मेरे से परेशान नहीं होते थे। काफ़ी डॉक्टर को तो सुनने को तैयार नहीं रहते थे। और हम जो बीमार व्यक्ति है, जो पेशेंट है, वो क्या सोचता है कि हम सारे डॉक्टर को सारी चीज़ें बताएं, जैसे भगवान के पास पे करते हैं कि भगवान मेरे को ये हो ये, तो ऐसे हमको लगता है कि ये भी एक भगवान है, तो हम उनको सारी में सारी जितनी भी तकलीफ थी सब बताती थी कि ये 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 ये, तो सर सब सुना करते थे और बहुत हंसते थे और आराम से सुनते, कभी कोई डांट फटकार नहीं और डर भी नहीं लगता उनके सामने। ऐसा लगता है कि वो अपने हैं और उनके सामने मैं दिल खोल के बात कर देती हूँ सारी चीज़ों का। कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि मैं नहीं बोलूँ, जरा सा कुछ होता है तो भी बता देती हूँ, कुछ भी नहीं हो तो भी बता देती हूँ। भले ही कुछ भी नहीं तो सर से, सर बिना विजिट के भी मिलने को तैयार रहते हैं और बात करते हैं। मेरी खुद की सहेली है, मैं लाई हूँ, सर ने पहले न तो फॉर्म भरवाया, न पैसे लिए, न कुछ विजिट का बोला, डायरेक्ट उनसे बात करी और उनको सलाह दी। फिर उनको विश्वास बैठा तो उसने फीस लेके पर्चा कटवाया और उसने, मेरी सहेली ने भी मेरे साथ अभी एक महीने बाद दवाई ली। आप लोग, जैसे मैं सबको बताना चाहती हूँ कि आप आयुर्वेदिक और दूसरी दवाइयाँ मेडिकल नहीं, जो साइड इफेक्ट करती है और लॉन्ग टाइम लेती है, उससे अच्छा है कि आप अर्पित चोपड़ा जो मॉडर्न होम्योपैथिक दवाई देते हैं उनके पास जाके आप अपना इलाज करवा सकते हो और आप हर रोग से मुक्त हो सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।
तो दोस्तों, ये थी नीता जेठवा जी, जिन्होंने हमें बताया कि किस तरह वे लगभग 10 साल से इस बीमारी से परेशान थी और उन्होंने कई जगह एलोपैथिक, होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट भी लिया। साथ ही उन्होंने कई घरेलू नुस्खे भी अपनाए और लाखों रुपए खर्च करने के बाद भी आराम न मिलने पर उन्होंने Dr. Arpit चोपड़ा जैन से संपर्क किया और उनकी SuperSpecialty ModernHomoeopathy दवाइयों को अपनाया और केवल एक महीने में उन्होंने अपनी बीमारी पर जीत हासिल की। साथ ही साथ उन्होंने अपनी एलर्जी की बीमारी का भी समाधान प्राप्त किया और आज वे पूरी तरह से स्वस्थ हैं। आइए अब मिलते हैं SuperSpecialty ModernHomoeopathy चिकित्सा पद्धति के आविष्कारक Dr. Arpit चोपड़ा जैन से, जिन्हें इस चिकित्सा पद्धति के आविष्कार के लिए लगातार दो बार एक्सीलेंस अवार्ड सहित कई अन्य अवार्ड से सम्मानित किया गया है, और जानते हैं उनसे modern homeopathy दवाइयों के cervical spondylitis पर असर के बारे में।
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Arpit Chopra Jain, MD homeopathy and director of Arogya super speciality modern homeopathy clinic Indore and working as critical and surgical disease specialist as a modern homeopath. दोस्तों, आज आपने कहानी सुनी cervical spondylitis, एक जो कि बहुत ही कॉमन बीमारी मानी जाती है। आपकी गर्दन में काफ़ी दर्द की अनुभूति होती है। मिसेस नीता जेठवा जी, जो कि इंदौर की रहने वाली है, पिछले 10 साल से इस बीमारी से परेशान थी और काफ़ी सारा उन्होंने ट्रीटमेंट लिया, लेकिन उसके बावजूद भी उन्हें कहीं से कहीं तक कोई पूरा पूर्ण रूप से आराम नहीं मिल पा रहा था। कुछ समय उन्हें आराम मिल भी जाता था, फिर वही प्रॉब्लम वापस चालू जाती थी। तो उन्होंने फिर किसी परिचित के थ्रू जब modern homeopathy treatment के बारे में पता किया और उन्हें लगा कि जब वो ठीक हो सकती है तो क्यों ना मैं अपना इलाज भी modern homeopathy से लूं। और निश्चित रूप से दोस्तों उन्होंने इसके लिए काफ़ी सारा फिर सर्च भी किया, हमारे गूगल रिव्यूज़ देखे, हमारे जाकर वेबसाइट पर सर्च किया, यूट्यूब की डॉक्यूमेंट्रीज देखी, काफ़ी सारे एक्चुअल पेशेंट्स जिन्होंने अपने नाम और नंबर के साथ अपनी कहानी जो अपने शब्दों में बताई थी उनके बारे में समझा। और जब उन्हें लगा कि उन सभी पेशेंट्स की कहानी उनकी कहानी से मैच होती है और लगता है कि वो जब इतनी सब पुरानी बीमारियों वाले पेशेंट जो कि तीन हज़ार पेशेंट से ज़्यादा का डेटा हमारे वेबसाइट या डॉक्यूमेंट्रीज के आधार पर यूट्यूब के चैनल पर हम लोगों ने जो सबमिट कर रखे हैं, उसके आधार पर उन्हें लगा कि क्यों ना मैं modern homeopathy ट्रीटमेंट लूं। और दोस्तों ये उनका प्रयास था कि 10 साल का जो इतिहास था cervical spondylitis जैसी बीमारी का, उन्होंने modern homeopathy ट्रीटमेंट लिया और चमत्कार दोस्तों ऐसा हुआ कि केवल एक महीने के modern homeopathy ट्रीटमेंट से उनका दर्द पूरी तरीके से ठीक भी हो गया। आज वो पूरी तरीके से स्वस्थ हैं और हमने उनका इलाज भी इस बीमारी के लिए cervical spondylitis के लिए पूरी तरीके से बंद कर दिया है। तो दोस्तों केवल एक महीने के modern homeopathy ट्रीटमेंट से उन्होंने 10 साल पुरानी cervical spondylitis जैसी बीमारी पर विजय प्राप्त की। और निश्चित रूप से मेडिकल साइंस के लिए ये जो बात है कि आप इतनी पुरानी बीमारियों के लिए जो सप्रेसिव जो ट्रीटमेंट दिए जाते हैं उसके आधार पर जो भी थ्योरी बताई गई है कि cervical spondylitis एक ऐसी बीमारी जिसमें जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड की जो सर्वाइकल वर्टिब्रास की जो स्पाइनल रूट होती है वहां पर कंप्रेशन के कारण काफी दबाव महसूस होता है और पेशेंट को अपने गर्दन के मूवमेंट पे, नेक के मूवमेंट्स पे काफी तकलीफ का सामना करना पड़ सकता है, काफी तीव्र दर्द की अनुभूति का सामना करना पड़ सकता है। और आपका जो ये दर्द है, चूंकि ये कंप्रेशन रहता है इसलिए हाथ में भी ये दर्द रिफर होता है और काफी झुनझुनी या नमनेस जैसी स्थिति का भी सामना करने के लिए इंसान को प्रताड़ित होना पड़ता है। और दोस्तों cervical spondylitis का जो प्रचलित ट्रीटमेंट जो अभी तक अभी मेडिकल साइंस में बताया गया है कि आप किसी भी प्रकार का पेन किलर दवाइयां खाइए या स्टेरॉइड का सेवन कीजिए, और अगर ज्यादा तकलीफ होती है तो आपको इस तरीके की कुछ स्पाइनल लेमिनेक्टोमी जैसी कोई सर्जरी का भी सामना करने के लिए मजबूर होना पड़ सकता है। पर दोस्तों इसके बावजूद भी ये जो परेशानी है पूरी तरीके से खत्म नहीं होती है और उसके भी कई बार फेलियर वाले केसेस भी हमारे पास देखने में आते रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से ये मैसेज है कि जिस तरीके से मिसेस नीता जेठवा जी ने केवल एक महीने के modern homeopathy super speciality concept treatment से अपनी cervical spondylitis जैसी 10 साल पुरानी बीमारी का जो सॉल्यूशन केवल एक महीने के ट्रीटमेंट से लेकर पूरी तरीके से आज वो स्वस्थ हैं, अपने बारे में बता पा रही हैं, बिना किसी पेन किलर के वो रहने के लिए सोच पा रही हैं, बिना किसी स्टेरॉइड या बिना किसी सर्वाइकल लेमिनेक्टॉमी सर्जरी के भी वो आगे के लिए अपना जीवन जी सकती है। तो ये जो इनके लिए हमने जो प्रयास किया था वो सही मायनों में संभव हो पाया। और इस वीडियो के माध्यम से हमारा ये मैसेज और भी है कि इस तरीके की कोई भी स्पाइनल कॉर्ड जैसे प्रॉब्लम के लिए जिसमें आपको पेन की अनुभूति हो, काफी स्टिफनेस का सामना करना पड़ता हो, झुनझुनी या दर्द की अनुभूति होती हो और आपका जो दैनिक जीवन का कार्य है वो काफी सफर होता हो, आप modern homeopathy super speciality concept treatment का उपयोग प्रारंभिक अवस्था में लीजिए। ये पूरा प्रयास है कि अगर आप शुरू में ही इस प्रकार की बीमारी के लिए अगर modern homeopathy ट्रीटमेंट लेते हैं तो बिना किसी आपको पेन का सप्रेशन किए हम लोग आपकी बीमारी का सोल्यूशन पहले दिन की अवस्था से ही कर सकेंगे। और निश्चित तौर पर तीन दिन से पंद्रह दिन में भी काफी सारे पेशेंट ने इसका फायदा जिस तरीके से modern homeopathy से लेकर पूरी तरीके से चमत्कारिक रूप से लेकर अपने आप को सही किया। तो दोस्तों, स्पाइनल कॉर्ड की पेन से रिलेटेड कई प्रकार की बीमारी, चाहे वो सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की बात हो, चाहे वो लंबर स्पॉन्डिलाइटिस की बात हो, चाहे वो साइटिका की बात हो, चाहे वो लो पेन साइटिका की बात हो, या फिर एक तरीके से कह सकते हैं कि किसी भी प्रकार के रिमेटोलॉजी वाले डिसऑर्डर्स की बात हो, चाहे वो एवेस्कुलर नेक्रोसिस एवीएन से रिलेटेड रिमेटोलॉजी की बात हो, या फिर एक रिमेटोलॉजी डिसऑर्डर, चाहे वो रिमेटाइड आर्थराइटिस, फाइब्रोमाइल्जिया या एंकोलाइजिंग स्पॉन्डिलाइटिस जैसे लाइलाज ऑटोइम्यून बीमारी के बारे में अगर हम समझना चाहें, स्लिप डिस्क या स्पाइनल स्टेनोसिस से रिलेटेड जो प्रॉब्लम जिसमें नर्व का कंप्रेशन हो जाता है, नस दबी हुई रहती है और पेशेंट काफी दर्द की अनुभूति के साथ तकलीफ में रहता है और कई बार तो ये स्थिति होती है कि वो बिस्तर पकड़ लेता है और उठने में भी सक्षम नहीं हो पाता है। तो इस तरीके की काफी ऐसी बीमारियों के लिए modern homeopathy में काफी सारे पेशेंट्स को हमने ताकत दिया है, उन पेशेंट्स को वापस मेडिकल अवस्था से सही किया है और उनकी तकलीफों को ऊपर से भी पूरी तरीके से दर्द से कंट्रोल करके, उनके बॉडी मेटाबॉलिज्म को अंदर से भी पूरी तरीके से मेंटेन करके, उनकी डिस्क की स्थिति को पूरी तरीके से वापस मेंटेन करके फिर से समाज में खड़ा किया है। इस तरीके से काफी सारे और भी बहुत सारे पेशेंट्स जिन्होंने इस तरीके के प्रॉब्लम के लिए modern homeopathy ट्रीटमेंट का उपयोग किया और निश्चित रूप से आज भी वो पूरी तरीके से अपना स्वस्थ जीवन निकाल पा रहे हैं। तो दोस्तों, इसी तरीके से काफी सारे अन्य पेशेंट मिस्टर सौभाग सिंह जी, जिन्होंने पंद्रह दिन के modern homeopathy ट्रीटमेंट से अपनी स्लिप डिस्क जैसी बीमारी को पूरी तरीके से समाप्त किया, मिस्ट्रेस मधु जैन जिन्होंने स्पाइनल स्टेनोसिस जैसी पुरानी बीमारी जिसमें वो दस से पंद्रह साल से परेशान थी, काफी वो तकलीफ में थी, इस बीमारी से केवल modern homeopathy ट्रीटमेंट से उन्होंने निश्चित रूप से अपनी सर्जरी बचाई। इस तरीके से मिस्टर रतनलाल बागड़ी जी, जिन्होंने बिल्कुल तरीके से कह सकते हैं कि बिल्कुल जो बिस्तर पकड़ लिया था उस तरीके की परेशानी से भी modern homeopathy ट्रीटमेंट से केवल पंद्रह दिन के ट्रीटमेंट से अपने आप को पूरी तरीके से स्वस्थ किया और निश्चित रूप से स्पाइनल स्टेनोसिस जैसी सर्जरी उन्होंने बचाई। इस तरीके से कई रिमेटोलॉजी जैसे डिसऑर्डर्स के पेशेंट मिसेस राष्ट्रीय जायसवाल जी, जिन्होंने आर ए फैक्टर पॉजिटिव होने के बावजूद, मिसेस हलीमा भी जिन्होंने आर ए फैक्टर पॉजिटिव होने के बावजूद, मिसेस कमल प्रभा सिंह जी जिन्होंने आर ए फैक्टर पॉजिटिव होने के बावजूद, या फिर एक तरीके से मिसेस आरती पचारे या फिर रितु डाकोलिया जी जिन्होंने आर ए फैक्टर की जो बढ़ी हुई रिपोर्ट्स को केवल modern homeopathy दवाइयों से ऑटो इम्यून बीमारियों के लिए पूरी तरीके से कंट्रोल किया, पूरी तरीके से निगेटिव भी किया और आज भी वो सभी अपना स्वस्थ जीवन जी पा रहे हैं। फाइब्रोमाइल्जिया जैसी एक अन्य बीमारी जिसमें मिस्टर जेपी गोथी साहब, मिसेस सोनल भार्गव या फिर मिसेस ज्योति ठाकुर जैसे अन्य पेशेंट जिन्होंने पॉजिटिव एएनए फैक्टर की रिपोर्ट्स को भी केवल modern homeopathy के ट्रीटमेंट से पूरी तरीके से निगेटिव किया। एक सबसे बड़ी बीमारी के बारे में और बात करना चाहूंगा जो स्पाइनल कॉर्ड को काफी परेशान कर सकती है, एंकोलाइजिंग स्पॉन्डिलाइटिस, जो कि लाइलाज बीमारी मानी जाती है। इसमें स्पाइनल वर्टिब्रा है वो फ्यूजन में जाने लग जाते हैं, इसके कारण काफी दर्द की अनुभूति होती है। इस तरीके के पेशेंट्स मिसेस शारदा बंसल जी जो कि इंदौर मध्य प्रदेश की रहने वाली है, मिसेस पूजा सिंघी जी जो कि इंदौर मध्य प्रदेश की रहने वाली है, दो पेशेंट ऐसे हैं जिनके बारे में हम बात करना चाहेंगे जिनकी positive H L A B सेवन की रिपोर्ट हमने केवल modern homeopathy दवाइयों से ग्यारह से बारह महीने के ट्रीटमेंट से पूरी तरीके से निगेटिव भी किया और आज भी ये दोनों पेशेंट एंकोलाइजिंग स्पॉन्डिलाइटिस जैसे लाइलाज, जो कि कमर के दर्द के लिए काफी मुख्य कारण माना जा सकता है, ऐसी बीमारी पर विजय प्राप्त करके पूरी तरीके से स्वस्थ जीवन प्राप्त किया। तो दोस्तों, slip disc, spinal spondylitis, spinal stenosis, cervical spondylitis, cervical radiculopathy, lumbar radiculopathy, इस तरीके की किसी भी प्रकार की स्पाइनल कॉर्ड के प्रॉब्लम के लिए आज के डेट में modern homeopathy की दवाइयां किसी चमत्कार या वरदान से कम साबित नहीं हुई है। इस बात की पुष्टि अन्य काफी सारे पेशेंट के आधार पर, चाहे वो रिमेटोलॉजी के पेशेंट हैं, न्यूरोलॉजी के पेशेंट्स हैं या फिर अन्य कई प्रकार की गंभीर बीमारियां जो हमारी वेबसाइट पर आप जाकर, चाहे वो कैंसर, किडनी फेलियर, कोमा के पेशेंट, अपने हॉस्पिटलाइज कैटेगरी के बिगड़े हुए केसेस या फिर जो ऑटोइम्यून बीमारी या सर्जिकल कैटेगरी प्लस जो लाइफस्टाइल प्रॉब्लम से रिलेटेड प्रॉब्लम की तीन सौ प्रकार की बीमारियों से रिलेटेड जो पेशेंट्स हैं उनके बारे में आप जान सकते हैं। करीब तीन हज़ार से ज्यादा पेशेंट्स के बारे में हमने उस बारे में बता रखा है। आप उन्हीं सभी की कहानी समझकर, उन सभी के रिपोर्ट्स के आधार पर, प्री एंड पोस्ट रिपोर्ट के व्याख्या के आधार पर ये बात अच्छे से समझ पाएंगे कि modern homeopathy super speciality concept treatment किसी भी बीमारी के सॉल्यूशन के लिए एक परमानेंट ट्रीटमेंट है। आपकी बीमारी को किसी भी प्रकार से सप्रेस ना करके आपकी बीमारी को पूरी तरीके से जड़ से खत्म करता है, कंप्लीट रिस्पॉन्स देता है, आपके बॉडी मेटाबॉलिज्म को पूरी तरीके से मेंटेन करता है, बिना किसी साइड इफेक्ट का ट्रीटमेंट है, बिना किसी परहेज का ट्रीटमेंट है। इसमें ऐसी कोई दवाई नहीं आती जिससे आपकी लीवर या किडनी को परेशानी हो या लीवर या किडनी में किसी प्रकार के दुष्प्रभाव का सामना करना पड़े। तो निश्चित तौर पर बिना किसी साइड इफेक्ट के फास्ट ट्रीटमेंट, कंप्लीट ट्रीटमेंट और बिना किसी परहेज का ट्रीटमेंट, सबसे अच्छी बात एक कॉस्ट इफेक्टिव ट्रीटमेंट जो हम प्रदान कर पाते हैं। अगर इस तरीके की किसी भी अन्य बीमारी के लिए भी अगर बात करें तो चार या पांच प्रकार की बीमारियों के लिए मिलाकर आप एक ही किट में आप उन सभी बीमारियों का सोल्यूशन ले सकते हैं। इसका फायदा ये होता है कि आप अपने चार या पांच प्रकार के डॉक्टर्स की विजिट करने की जो मजबूरी है, उनकी अलग-अलग प्रकार की दवाइयां खाने की जो मजबूरी बनती है, उसको भी आप पूरी तरीके से बचा पाते हैं और निश्चित तौर पर एक कॉस्ट इफेक्टिव ट्रीटमेंट लेकर बिना किसी साइड इफेक्ट, बिना किसी परहेज के वापस खड़े हो पा सकते हैं। इन दवाइयों का फायदा ना केवल आपके सिम्टम्स पे दिखता है बल्कि आपके मेडिकल रिपोर्ट्स पे भी इस बात की पुष्टि होने लग जाती है। और यही विश्वास हमारा है कि modern homeopathy के माध्यम से दुनिया में जितने लाइलाज बीमारियां हैं, जितने क्रिटिकल या लाइलाज या जटिल बीमारियां हैं, उनका सॉल्यूशन लिया जाए और कम से कम अवधि में आप प्राइमरी ट्रीटमेंट के रूप में अगर इसका उपयोग करें तो ज्यादा बेटर ऑप्शन हम आपको दे सकें। इस बात का विश्वास है कि अगर प्राइमरी ट्रीटमेंट के रूप में modern homeopathy का उपयोग लिया जाए तो बिना किसी सप्रेशन के आप अपनी बीमारियों को जल्द से जल्द आप फ्री कर पाएंगे। अगर किसी कारण से आपको इस ट्रीटमेंट के बारे में पता नहीं चला हो और आप काफी आगे तक बढ़ चुके हो तो भी कोई बात नहीं, आप इस modern homeopathy treatment का उपयोग सेकेंडरी ट्रीटमेंट के रूप में लीजिए। निश्चित तौर पर हम लोग इस बढ़ी हुई अवस्था में भी अपने हाई पावर का ट्रीटमेंट का यूज करके आपको जल्द से जल्द पूरी तरीके से वापस अपनी समस्या का समाधान के लिए पूरी तरीके से विकल्प दे सकेंगे। ऐसा हमारा पूरा विश्वास है, ऐसा हमारा पूरा प्रयास भी है। तो दोस्तों, अगर आपको लगता है कि इस तरीके की किसी भी तीन सौ प्रकार की बीमारी के लिए या सर्वाइकल से रिलेटेड या स्पाइनल कॉर्ड से रिलेटेड किसी भी दर्द वाली पेन की स्थिति के लिए आपको किसी भी एक पेशेंट को मदद करना चाहें तो इस तरीके के काफ़ी सारे पेशेंट के एग्जाम्पल से आप उनसे प्रेरणा लें, आप खुद भी इसका प्रयोग करें, modern homeopathy super speciality concept treatment का फायदा लें और दूसरों को स्वस्थ रहने के लिए प्रेरित करें। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि किसी भी पेशेंट को हमसे कॉन्टेक्ट करना है तो वो फेस टू फेस कंसल्टेशन के लिए इंदौर स्थित Arogya super speciality modern homeopathy clinic, जो कि जंजीरवाला चौराहा न्यू पलासिया में स्थित है, आकर हमसे फेस टू फेस क्लिनिक पर कंसल्टेशन ले सकते हैं। अगर किसी कारण से वो हमारे पास आने की स्थिति में नहीं है तो उनकी जितनी भी रिपोर्ट्स हैं, डिटेल्स हैं, हमें व्हाट्सअप या ईमेल के माध्यम से प्रेषित कर दें। हम लोग आपके द्वारा बताए गए डिटेल्स को वेरीफाई करके, आपके डिटेल्स को समझकर, आपसे बात करके आपके लिए जो modern homeopathy super speciality concept की किट होगी उसको घर बैठे भी आपको कुरियर के माध्यम से भेज सकेंगे। निश्चित तौर पर घर बैठे भी इस तरीके की दुर्गम, जटिल या लाइलाज बीमारी पर विजय प्राप्त करने के लिए पूरी तरीके से मदद कर सकेंगे। इसी उम्मीद के साथ दोस्तों, आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हमेशा मुस्कुराते रहें, जीवन भर बिना किसी दर्द की अनुभूति ले दूसरे के दर्द को भी दूर करने के लिए भी पूरी तरीके से मदद करें। मैं doctor Arpit Chopra Jain, Arogya super speciality modern homeopathy clinic, Indore. Thank you, नमस्कार।
तो दोस्तों, ये थे Dr. Arpit चोपड़ा जैन, जिन्होंने हमें बताया कि किस तरह सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy दवाइयाँ cervical spondylitis जैसी गंभीर बीमारी पर भी अपना असर दिखाती हैं और इस बीमारी को जड़ से खत्म करने में आपकी सहायता करती हैं। तो दोस्तों, ये तो थी नीता जेठवा जी की modern homeopathy दवाइयों की मदद से cervical spondylitis पर जीत की एक सक्सेस स्टोरी। इसी तरह आप भी Dr. Arpit चोपड़ा जैन की कंप्लीट, फास्ट, इजी, सेफ और cost effective super speciality modern homeopathy दवाइयों में अपना विश्वास दिखाएं और किसी भी गंभीर या सामान्य बीमारी के इलाज या अस्पताल में भर्ती गंभीर मरीज के लिए इसे प्राथमिक चिकित्सा के रूप में अपनाएं। और अगर आप मानते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से किसी की जान बचाई जा सकती है या मदद की जा सकती है तो इसे लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और स्वस्थ रहने के लिए देखते रहिए Arogya modern homeopathy. Thank you and take care.